मैं इस वक्त मौजूद हूं कन्नौज में। जरा एक बार इधर तस्वीरें दिखाइए। देख रहे हैं लोग भारी संख्या में वोट करने के लिए निकल रहे हैं और जो वोटर है वो यहाँ पहुंच रहा है वोट करने के लिए अलग अलग जगहों से। सर क्या नाम आपका?
रामनिवास।
रामनिवास जी क्या करते हैं आप?
हम अध्यापक हैं, अभी हो चुका हमारा।
रामनिवास जी अध्यापक हैं। रामनिवास जी यहाँ जल्दी से बताइए कि माना जा रहा है बड़ी टक्कर है क्या?
टक्कर तो है ही जी।
टक्कर है रामनिवास जी कह रहे हैं टक्कर है। हाँ,
कोई टक्कर नहीं, भाजपा सबसे नंबर एक पे चल रही है, भाजपा नंबर एक पे चल रही है।
मोदी जिंदाबाद।
हराई नहीं भैया, कोई नहीं हैरान बालो, अखिलेश कुछ नहीं है।
भाई साहब
हाँ, सिर्फ उके गुंडा राज है साला चोर है।
मोदी राम मंदिर मुद्दा हमारा, राम मंदिर मुद्दा हमारा।
अखिलेश,
अखिलेश अखिलेश नहीं जानते हम, केवल राम मंदिर को जानते हैं और किसी नहीं।
आपका पूरा नाम क्या?
छोटू यादव।
यादव जी आप बताइए। साइकिल
साइकिल क्यों साइकिल?
क्यों?
akhilesh yadav राम मंदिर गए, मुख्तार जैसे यहाँ फातिहा पढ़ने के लिए पहुंच जाते हैं, यादवों के नाम कटवा रहे हैं akhilesh yadav राम मंदिर नहीं जाएंगे। मुख्तार खत्म हो जाता है, उसके यहाँ फातिहा बिरयानी खाने चले जाते हैं। तो स्वाभाविक बात है, जो राम का हम उसके,
तो akhilesh yadav को यादव वोट नहीं देगा तो कौन देगा?
तो हम उन जो यादव वही वोट देगा जो उनके यहाँ जन्म लेगा, उनके यहाँ से टिकट मिलेगी। हमारा ऐसा मानना है कि जिस दिन सैफई परिवार में अस्सी लोग जन्म ले लेंगे तो अस्सी लोकसभा में अपने सैफई परिवार से ही उतारेंगे उनको। बाकी कोई टिकट नहीं, जन्म लेना पड़ेगा akhilesh yadav तब मिलेगी, वरना नहीं मिले।
आप आप टिकट नहीं पाएंगे।
हम भाजपा में अगर जा सकते हैं, वोट कर सकते हैं, कहीं सपोर्ट कर सकते हैं, तो मोहन यादव जैसे मैं भी बन सकता हूँ।
तो मोहन यादव को सी एम बनाने से यादव में कुछ फर्क पड़ा?
नहीं फर्क, मैं खुद बदल गया हूँ। मैं मोहन मैं मोहन यादव के समर, समर्पित रहता हूँ, उनको देखता हूँ कि भाजपा ने एक मुख्यमंत्री बनाया यादव।
क्या सोचने लगे आप? अच्छा, मोहन यादव पे समर्पित, akhilesh yadav पर क्यों नहीं?
क्यों समर्पित? परिवारवाद पे क्यों समर्पित हूँ मैं?
परिवारवाद यादवों को नहीं पसंद।
क्यों हमें नहीं पसंद है परिवारवाद।
ताली मत बजाइए। क्या नाम आपका?
मेरा नाम है शिवांग शुक्ला।
हाँ
मैं ये कहना चा, चाहता हूँ, जो अभी rahul gandhi और akhilesh yadav आए थे, उनने उन्हें बाबा मतलब भीमराव अंबेडकर का बहुत बड़ा अपमान किया, उन जबकि उनके कार्यकर्ता ने और मतलब मतलब उनको जो है फोटो दी, तो उनने जो है मतलब मतलब उन्हें जो है मतलब धक्का दे दिया और कहते हैं कि हम कि हम कि हम जो है मतलब सबके जो है चाहते हैं। मतलब जब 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 हमारे जो महापुरुषों के नहीं हुए तो हमारे क्या होंगे। और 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 जो है मतलब जो है मतलब सबको जो है अपने परिवार में ही सबको मतलब सबको देना है। वो सुब्रत जी हैं, हम हमारा म, म, हमारे मतलब खेत वेत है, मतलब यही गेहूं और जन फसल वसल है।
शुक्ला जी क्या करते हैं आप? क्या करते हैं आप? अच्छा, काहे के खेत? क्या नाम आपका?
पीयूष दुबे।
दुबे जी, इधर यादव जी तो उधर कमल पे जा रहे हैं,
बिल्कुल कमल पे, पूरा कन्नौज कमल पे जा रहा है।
ऐसा
बिल्कुल।
क्यों, वजह?
वजह क्या, नीतियां मोदी जी के कारण।
वजह मोदी जी है या पाठक जी है?
मोदी जी।
पाठक जी?
पाठक जी तो हैं ही, लेकिन सर्वोपरि मोदी जी हैं।
मैं तो मुद्दा मोदी हैं, मैं तो मुद्दा मोदी हैं।
क्या नाम आपका?
गगन मिश्रा। गगन मिश्रा।
मिश्रा जी, क्या
मोदी, हर हर मोदी, घर घर मोदी।
गारंटी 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 बोलो गारंटी।
आइए कुछ और लोगों से बात करता हूँ। क्या नाम आपका?
मोनू नागर।
मोनू नागर।
हाँ, नागर लोग हैं हम लोग।
ये नागर लोग हैं।
हाँ?
नागर लोग।
नागर है। हमारे साथ मृदुल भी जुड़ रहे हैं। मृदुल उन्नाव से हैं, जहां से साक्षी महाराज चुनाव लड़ रहे हैं। मृदुल, क्या माहौल है वहां पर?
बिल्कुल सोहेल, साक्षी महाराज से बात की थी, लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि वोटिंग परसेंटेज सामने आ गया है। दस राज्यों में अलग अलग सीटों पर मतदान चल रहे हैं, हाई प्रोफाइल सीटें। उत्तर प्रदेश में नौ बजे तक ग्यारह प्रतिशत से ज्यादा मतदान हुआ है। बिहार में यह आंकड़ा दस प्रतिशत का है, आंध्र में यह आंकड़ा नौ प्रतिशत का है, जम्मू कश्मीर में बहुत कम मतदान हुआ है पांच प्रतिशत, झारखंड में अच्छा मतदान हुआ है ग्यारह प्रतिशत, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा ये मालवा और निमाड़ का क्षेत्र है जहां चौदह से ज्यादा प्रतिशत मतदान हुआ है। महाराष्ट्र में बहुत कम, एक बार फिर छह से सात प्रतिशत मतदान हुआ है। उड़ीसा में नौ और तेलंगाना में नौ और पश्चिम बंगाल में पंद्रह, सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल में हुआ है। अब लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं, जरा उनसे बात कर लेते हैं। भैया क्या नाम है आपका, क्या मुद्दे हैं, किसकी हवा इधर?
हवा भारतीय जनता पार्टी की है, मोदी जी की है और साक्षी महाराज जी की है।
अच्छा क्यों है ऐसी हवा?
जी, विकास के कारण है।
विकास के कारण है,
जी, सबका साथ सबका विश्वास सबके प्रयास के कारण है।
अच्छा, क्या नाम है भैया अपना?
अनुराग अवस्थी हमारा नाम है जी। उन्नाव चंद्रशेखर आजाद जी की धरती है, उन्नाव राव राम सिंह जी की धरती है, उन्नाव गुलाब सिंह लोधी की धरती है, वाल्मीकि जी की भी धरती है।
वाल्मीकि जी की भी धरती है, हाँ।
उन्नाव में जो मतदान हो रहा है वो भारत माता के गौरव के लिए हो रहा है, सनातन के लिए हो रहा है और गरीब के कल्याण के लिए हो रहा है। यहाँ पर सारा वोट आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को समर्पित हो रहा है और पूरी तरीके से कमल प्रचंड बहुमत से जीता।
हाँ, ऐसा क्यों भैया, ऐसा लग रहा है, ऐसा समर्पित है, क्या कारण है इसका, जरा कारण बताइए।
जी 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 बिल्कुल समझ। अरे राम मंदिर बन गया, बिल्कुल है, बन गया, बना दिया उन्होंने।
मुद्दा है, हाँ,
और हम लोग अपना वोट जो है वो श्री राम जी के चरणों में दे रहे हैं, समर्पित कर दिए।
समर्पित कर रहे हैं, खैर बताते नहीं है लेकिन हाँ।
पंथ रहे दिन राती, अब प्रभु देख जुड़ानी छाती। अरे भगवान राम के देख जुड़ानी कहाँ गोलियां चलती थी और आज वहां तो दर्शन कर रहे हैं।
अच्छा,
मैं पी एस सी का रिटायर हूँ, जय श्री राम।
पी एस सी से रिटायर हैं आप
हाँ, मैं मैं वो मंजर देखा था जब वहाँ गोलियां चलती थी अयोध्या में, और आज मैंने देख रहा हूँ कि चितवत पंथ रहे दिन राती, अब प्रभु देख जुड़ानी छाती।
अयोध्या में? अच्छा, तो ये देख रहे बड़ा दिलचस्प है, पी एस सी में थे, रिटायर हो गए, कह रहे हैं कि हमने मंदिर देखा, जरा आगे आ जाइए।
तो वो मंजर और आज का मंजर कितना बदलाव देखते हैं आप? ये मुद्दा है।
अरे एक परिंदा पर नहीं मार सकता था, आज भी वहां लाइन लगी है शाम तक, दर्शन होना कठिन हो गया, इतनी भीड़ हो गई।
हाँ
और एक समय आदमी डर रहा था कि गोलियां चल रही थी, लाशें फेंकी जा रही थी।
हाँ, तो ये देखिए बहुत सारे लोग हैं, इनसे भी हम चर्चा करेंगे। एक बार हम रुख करेंगे बेगूसराय का। बेगूसराय में हमारी सहयोगी सुजाता मौजूद है। सुजाता, बताइए वहां क्या माहौल चल रहा है, क्योंकि जैसे जैसे सूरज चढ़ रहा है मतदान प्रतिशत बढ़ेगा क्या, बताइए जरा।
हाँ मृदुल, देखिए माहौल तो यहाँ फिलहाल ठीक ही लग रहा है। मैं कई सारे पोलिंग बूथ पर घूम कर आई हूँ और धीरे धीरे जो है वो लोगों की जो संख्या वो बढ़ती जा रही है। यहाँ भी देखिए एक छोटा सा स्कूल है, ये उच्च माध्यमिक विद्यालय, जहाँ पर लोग हैं, महिलाएं और पुरुष बराबर की तादाद में मुझे नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों से हम बात भी करते हैं। जो लोग आप वोट कर चुके हैं क्या, दिखाइए जरा, कहाँ है निशानी आपकी,
जी हाँ मैडम, हम लोग वोट कर चुके हैं, ये है हम लोग का निशान।
क्या सोचकर वोट करते हैं आप?
हम लोग विकास देख करके वोट किए हैं मैडम।
अच्छा,
हम लोग के यहाँ पहले एक ही राजेंद्र पुल था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के समय का ही बनाया हुआ पुल था, जिस वजह से हम लोग के बेगूसराय वासी को इस पार से उस पार जाने के लिए, लखीसराय जिला जाने के लिए हम लोग बहुत कष्ट होता था।
काम हो रहा है,
लेकिन अब क्या है कि सिक्स लाइन बन गया है, उधर मुंगेर पुल बन गया है, इधर फोर लाइन में बन गया है, इधर रेल लाइन फिर से तैयार हो रहा है।
तो बहुत से विकास के कार्य गिनवा रहे हैं।
और
हालांकि लोग बोलते हैं कि बिहार में जात से लोग ऊपर उठते नहीं है। ये बताइए कि जात पर वोट दे रहे हैं कि विकास पर वोट?
हम लोग विकास पे वोट कर रहे हैं।
विकास पे वोट पक्का?
जी जी।
ये बताइए विकास पे वोट है कि जात पे वोट है?
विकास पर, विकास पर,
विकास पर वोट है। लोग बोलते हैं कि आप लोग जात से ऊपर उठते ही नहीं है,
विकास काम का हम लोग वोट देते हैं।
काम पर वोट देते हैं।
हाँ।
चलिए ये अच्छी बात है क्योंकि महिलाएं भी आ रही है। वोट डाल दिया माता जी? दिखाइए जरा। अरे यहाँ निशान ये, ये लगा हुआ है। क्या सोचकर आप लोग वोट देते हैं? जब आए हैं तो क्या सोचा आपने, वोट क्यों देना चाहिए? काम देख कर देते हैं कि जात देख कर देते हैं?
जात ना।
जात नहीं। चलिए देखिए ये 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 अच्छी बात है। हम जिनसे भी पूछते हैं वो ये कहते हैं कि जात नहीं, हम काम देखते हैं। लेकिन आपको ये भी बता दें कि बेगूसराय में अभी तक ग्यारह बार चुनाव में दस बार भूमिहार कैंडिडेट ही जीता है, क्योंकि यहाँ भूमिहारों का दबदबा माना जाता है। लेकिन इस बीच एक नया चेहरा बिहार की राजनीति में चर्चा में है, शांभवी चौधरी, जो पहली बार प्रत्याशी बनी है। आ, क्या कहा है उन्होंने, क्या दावा किया है, आ, इसमें सुनाते हैं आपको।
क्या आप पहली बार चुनाव लड़ रही हैं, आज नर्वस हैं?
नहीं, अ, क्योंकि हम मानते हैं कि पिछले एक डेढ़ महीने से हम फील्ड में हैं और हमारा जो चुनाव प्रचार चला है उसमें जो प्यार और आशीर्वाद हमें मिला है वो हमारे साथ है और आज हम मानते हैं कि वो प्यार और आशीर्वाद मतदान में भी तब्दील हो ही जाएगा।
तो आपने क्या देखा इन मैं, मैंने आपका इंटरव्यू किया था जब टिकट मिला था आपको, तो इस एक महीने में आपने क्या अनुभव किया कि
अ, अच्छा, हम ये मानते हैं कि अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत कुछ हमको सीखने को मिला। जब आप फील्ड में जब आप उतरते हो तो आपको जो पॉलिटिकल रियलिटी होता है या जो लाइफ का रियलिटी होता है अ, वो आपको समझ में ज़्यादा बेहतर आता है। लोगों की क्या मांग होती है, क्या डिमांड होती है, क्योंकि हम लोग घर पे बैठ के अ, पढ़ते हैं, देखते हैं तो एक पर्सपेक्टिव डेवलप होता है, पर जब हम ग्राउंड में उतरते हैं तो वो पर्सपेक्टिव अलग ही हो जाता है एकदम। हम मानते हैं कि समस्तीपुर लोकसभा जो संसदीय क्षेत्र है वहाँ पे आ, लोगों की कुछ कई वर्षों से उनको कई वादे किए हुए हैं जो पूरे नहीं हुए, लोगों को उससे आस है और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिस पे लोग अपनी उम्मीद टिका करके बैठे हुए हैं। तो हम मानते हैं कि अगर हम जीतेंगे तो वो सारी उम्मीदों पे खड़ा उतरना है, वो सारे सपनों को पूरा करना है और समस्तीपुर के विकास के लिए खूब मेहनत करना है।
और यहाँ इंटरेस्टिंग बैटल है, आपके पिताजी भी बिहार सरकार में मंत्री हैं और जो आपके अपोजिंग कैंडिडेट हैं सन्नी हजारी जी, उनके पिताजी भी जे डी यू के मिनिस्टर हैं, तो ये कुछ आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा यहाँ?
बिल्कुल नहीं, because जब हम उतर जब हम फील्ड में थे तो हमारे पास पांचों पार्टी के सारे तमाम कार्यकर्ता जितने भी नेता हैं वो सब हमारे साथ थे, मूवमेंट में थे और हमारे समर्थन में ही वो काम कर रहे थे। उसके बाद हम मानते हैं कि जब कहीं भी J D U versus J D U type का माहौल नहीं था, क्योंकि हम मानते हैं कि जनता दल यूनाइटेड के जितने भी कार्यकर्ता हैं, जितने भी लीडर्स हैं, लोकल लीडर्स हैं, जितने भी समर्थक हैं, जितने भी वोटर्स हैं, वो नीतीश कुमार जी के सिद्धांतों पे और उनके आदर्शों पे वो चलते हैं और उनको अपना नेता मानते हैं। और जहाँ तक रही बात नीतीश कुमार जी की, तो हमारे मुख्यमंत्री वह यहाँ पे आए थे और उन्होंने बहुत ये बात को स्पष्ट कर दिया कि जो भी पार्टी के खिलाफ काम कर रहे हैं उन पे स्ट्रिक्ट एक्शंस चुनाव के बाद लिया जाएगा। तो हम मानते हैं कि काफ़ी कोई ग्रे एरिया उन्होंने नहीं छोड़ा, सब कुछ ब्लैक एंड वाइट कर दिया। और उन्होंने ये चीज़ भी काफ़ी स्पष्ट कर दिया था कि जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार हम हैं, एन डी ए के उम्मीदवार हम हैं और उम्मीदवार के अगर खिलाफ कोई काम करेगा तो वो उस पर कार्रवाई कार्रवाई करेंगे।
बिल्कुल, देखिए आप बहुत सारे लोग हैं जो बात करना चाहते हैं। शांभवी चौधरी को हमने सुना, जो बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी की बेटी हैं और एल जे पी के टिकट से इस बार वो मैदान में उतरी हैं। लेकिन कानपुर में क्या हाल चल रहा है ये जानने के लिए चलते हैं अजय दुबे के पास। अजय, कानपुर से क्या रिपोर्ट है? क्या जो पिछली बार मतदान प्रतिशत था बहुत ज्यादा आ, मतलब अच्छा नहीं था, क्या इस बार कुछ बदलाव होने वाला है यू पी में?
बिल्कुल, प्रयास सरकार का भी वही है, प्रयास पार्टियों की तरफ से वही है। चुनाव आयोग लगातार अपील लोगों से कर रहा है और जो लोग वोट करने पहुंच रहे हैं, देखिए मैं ठीक बूथ के बाहर दरवाजे पर मौजूद हूं। अब जो भीड़ है कम होती दिखाई दे रही है, धूप भी बढ़ती दिखाई दे रही है। आप बताइए, वोट देने आप आई हैं, कैसा लोग निकल के आ रहे हैं वोट देने के लिए? बात हुई आसपास?
हाँ, आ तो रहे सब देने के लिए।
ये वोट कम हो जा रहा है, गर्मी ही रीजन कारण है कि कोई और कारण है?
नहीं, कम।
आप बताइए सर, आप क्या उम्र है आपकी?
इस समय नब्बे साल है।
नब्बे साल के हैं आप, हेलमेट लगाकर वोट करने आए, तबीयत चलता नहीं
ना ही स्कूटर से आए हैं, असल कोई व्यवस्था नहीं है।
अच्छा, ये बताइए, आपका इतना उम्र हो गया, आप वोट देने अपना जिम्मेदारी निभाने आए हैं, ये नए उम्र के लोग तमाम वोट देने आ नहीं रहे हैं, वोटिंग परसेंटेज गिर रहा है, जिम्मेदारी जरा बताइए उनको, कैसे जिम्मेदारी समझना चाहिए?
कारण है ना, नहीं तो उसकी जिम्मेदारी सही है कि जब यहाँ पाँच पाँच दस दस साल हो जाते हैं।